हाँ भाई, तो किसे कहते हैं संधि? दो वर्णों के मेल को संधि कहते हैं। दो वर्णों के मेल से उत्पन्न विकार को संधि कहते हैं। विकार उत्पन्न होना चाहिए, बहुत जरूरी बात है, ठीक है। क्या कहेंगे हम लोग? अगला अध्याय हमारा आरंभ कर रहे हैं क्या? संधि। और इसके बाद में जितने भी मात्रात्मक त्रुटियां हैं, एक तो vartani के कुछ नियम हमने सीखे हैं, और ये पढ़ने के बाद में मात्रात्मक त्रुटियां हमारी और भी कम हो जानी चाहिए, ठीक है। संधि, संधि कहेंगे किसे? जैसे यदि मैं एक शब्द लिख देता हूं यहां पर, अगर मैं लिख देता हूं एक और इसमें मैं जोड़ देता हूं एक ता, ये बन गया क्या? एकता। क्या यहां पर संधि है? संधि है कि नहीं है भाई? जल्दी बता दो, हाँ कि ना? जैसे यहां पर अगर मैं बोल देता हूं क्या, आ, मेरे पास में एक शब्द है ज्ञान, और मैं इसके सामने लगा देता हूं अ, और बन गया क्या ये? अज्ञान। संधि हुई कि नहीं हुई भाई? हो रही है कि नहीं हो रही है? हो रही है ना, बिल्कुल सही बात। कितने लोग को लग रहा है कि नहीं हो रही है? सबको समझ में आता है संधि? बचपन से पढ़े हुए हैं ना, कोई नया, एकदम नया चीज नहीं है ये। हाँ, कुछ ऐसी बातें हैं, कुछ विशेष बातें हैं जिससे हम बेखबर थे। बताओ जल्दी से, किसको लगता है कि यहां पर एकता में संधि नहीं है? एक को, दो को, कितने लोग को लगता है ऐसा? अच्छा, सबको लगता है संधि है। एक साथ सारे सारे कैसे गलत हो सकते हो भाई? यहां पर ज्ञान के सामने हमने अ लगा दिया और ये बन गया क्या? अज्ञान। या एक के पीछे हमने ता लगा दिया, बन गया एकता। अभी तो तुम लोग बड़ा एक क्या है परिभाषा बोले थे, किसी समय हमने डिस्कस कर दिया था क्या इसके बारे में? दो वर्णों के मेल को ही संधि नहीं कहेंगे, दो वर्णों के मेल से विकार उत्पन्न होना चाहिए। अभी बोले ना, तो जो पढ़ते हो उसे सोचा भी करो, केवल पढ़ना ही नहीं है, विचार करना भी जरूरी है। अगर विचार नहीं करोगे तो तुम्हारे मस्तिष्क में विकार उत्पन्न हो जाएगा। अब मस्तिष्क के विकार को बदलते हैं। चलो, क्या कहा हमने? दो वर्णों के मेल से उत्पन्न विकार को। तो पहला हम परिभाषा लिखते हैं यहां पर, संधि कहेंगे किसे? दो वर्णों के मेल से उत्पन्न विकार। दो वर्णों के मेल से उत्पन्न विकार।
अगर दो वर्णों के मेल से उत्पन्न विकार मैं कह रहा हूं तो ऐसी स्थिति में एक बात को हम ध्यान रखेंगे। पहली बात तो यह कि बोल रहा है दो वर्ण, किनके मिलने के बारे में बात कर रही है? दो वर्ण, शब्द नहीं। कभी भी शब्दों का मेल हम नहीं कराएंगे, हम कराएंगे किनका मेल? वर्णों का मेल। और वर्ण कहते किसे हैं? वर्ण के अंतर्गत हमने वर्णमाला पढ़ी है ना, तो वर्णमाला को ध्यान में हमको रखना है, कौन स्वर है कौन व्यंजन है। और इसी के लिए मैंने एक दिन आपको प्रैक्टिस कराया था, क्या? वर्ण विच्छेद। सभी थे उस क्लास में, वर्ण विच्छेद वाली क्लास में? वर्ण विच्छेद करके देखे थे हम लोग, खूब सारा वर्ण तोड़े थे vartani के टाइम पर ही, है ना। अगर नहीं थे तो vartani वाला वो Video lecture ही देख लेना, या वर्णमाला वाला वो Video lecture ही देख लेना, जहां हमने वर्णों को तोड़ना सीखा था, शब्द को अलग-अलग वर्णों में तोड़े थे। तो हम वर्ण को वहां समझ सकते हैं, समझ सकते हैं बात। चलो, तो वर्णों का होना चाहिए क्या? मेल, और मेल से उत्पन्न होना चाहिए विकार। अब इस शब्द को देखो, मैंने एक में जब ता लगाया, यहां पर भी तो एक और ता है ही ना, कोई विकार आया क्या? कोई विकार आ रहा है क्या? विकार मतलब परिवर्तन, कोई परिवर्तन आ रहा है क्या? आ रहा है कि नहीं आ रहा है? चलो एक काम करते, एक और जोड़ करके देखते हैं। यदि मैं जोड़ दूं एक धन अंकी, क्या बनेगा? क्या बनेगा? कोई परिवर्तन हुआ? कोई परिवर्तन हुआ? क्या परिवर्तन आ रहा है? अंक की मात्रा कम में लग गई जाकर के, और वो बन गया क्या? और वो एक अंकी नहीं, एक कांकी हो रहा है, एक अंकी नहीं हो रहा है, क्या हो रहा है? एक अंकी। यहां पर भी क्या था, यहां का अंतिम वर्ण यदि ए धन क धन अ, ऐसा ही था ना ये। और ये जो अ है ये पहले, पहला शब्द का अंतिम वर्ण है। और यहां पर हम देखें यदि इसको तोड़ेंगे तो यहां पर क्या है? अंग धन क धन ई, ऐसा ही है। और यहां पर क्या है? अंग। अंग में हमको पता है सामने की तरफ अ होता है, अंग में सामने की तरफ अ होता है, और इसलिए इस अ और इस अ का मेल हुआ और बन गया क्या? आ। तब जाकर के यहां पर दिखता है हमको एकांकी। क्या दिख रहा है यहां पर? एकांकी। मतलब कि दो वर्णों का मेल हुआ और मेल से हुआ एक विकार उत्पन्न। अब क्या उत्पन्न हो रहा है? एक विकार उत्पन्न हो रहा है। समझ में आ रही बात? आ रही कि नहीं आ रही बात? तो यहां पर हम कहेंगे अगर एक में ता जुड़ा तो भाई एक अलग है, ता अलग, ये तो है ही ना एक ता। तो यहां पर ता वास्तव में क्या है? प्रत्यय। क्या है वो? प्रत्यय। और यहां पर ज्ञान के सामने हमने लगा दिया क्या?
अ, मतलब कि ये क्या है? उपसर्ग। तो ये उपसर्ग, सॉरी, ये उपसर्ग और ये प्रत्यय का उदाहरण था, ये संधि का उदाहरण नहीं है। समझ में आई बात? संधि होगी कब? संधि होगी जब दो वर्णों का मेल होगा और मेल से उत्पन्न होगा विकार। तो जब भी ऐसा विकार उत्पन्न ना हो हम उसे संधि नहीं कहेंगे। क्या है कि हमारी आदत होती है जो चीज लिखा है उसको पढ़ते हैं और आगे बढ़ते हैं। जो चीज लिखा है उसमें क्या सम्मिलित नहीं है वो भी जानना बहुत जरूरी है। ठीक है, परिभाषा पढ़ लिए ना? चलो तो एक शब्द और मुझे बता दो, जैसे अगर मैं लिखता हूं यहां पर स्वागत, क्या स्वागत में संधि है? क्या है स्वागत? क्या है? जैसे मैं लिख देता हूं यहां पर सावधान, क्या यहां संधि है? हां कि ना? जल्दी बोलो, हां कि ना? क्या ही लिख रहे हो तुम लोग, क्या करोगे इनको लिख कर? ये तुम्हारी किताब में पहले से था। जो चीज किताब में पहले से दिया हुआ है उस पर तुमने विचार नहीं किया, तो विचार करो करके ही तो मैं ये समझा रहा हूं। और तुम अभी भी क्लास में यदि लिखते रहे तो फिर कोई फायदा नहीं, घर जाकर के विचार करने की क्षमता खत्म। तो छापो नहीं, सुनो, सोचो और उत्तर दो। सोचो, ये क्लास सोचने के लिए है, तो ध्यान से सोचो जरा, क्या यहां पर स्वागत में है संधि है? क्यों? सुधन आगत। कौन सी संधि, क्या संधि पढ़ेंगे बाद में, है कि नहीं यहां पर? और यदि मैं सावधान कहूं तो नहीं है यहां पर, पक्का नहीं है। सावधान को तोड़ करके देखो, आपको मिलेगा सधन अवधान। क्या मिलेगा? सधन अवधान। और स का यहां पर यदि मैं तोड़ूं इसे तो स और अ मिलेगा, और यहां पर तो अ है ही, और वधान भी लिख देते हैं अलग से, तो ये दोनों अ मिल करके बनते हैं क्या? आ। और ये आ की मात्रा लगती किसमें? स में, तब बनता है ये सावधान। क्या बनता है भाई ये? सावधान। ये लो, तो बताओ यहां पर अ अ मिल करके आ हुआ, मतलब कि परिवर्तन आया, और परिवर्तन मतलब विकार आया, और विकार मतलब कि संधि हुई। तो जब कभी भी विकार उत्पन्न हो अर्थात परिवर्तन हो, तो परिवर्तन को ही क्या कहेंगे हम? परिवर्तन मतलब विकार उत्पन्न होता है तभी वहां पर होगी क्या? संधि। समझ में आई बात? तो संधि के लिए सबसे पहले हमको यही समझना है कि वहां पर परिवर्तन हो रहा है या नहीं हो रहा है, एक। और दूसरा, विकार उत्पन्न होना चाहिए किस पर? वर्णों पर। किस पर होना है? शब्दों के मेल को हम नहीं कहेंगे। यदि इस तरीके से शब्दों का मेल हो रहा हो तो वो बन जाएगा समास। क्या बन जाएगा? समास। जैसे आप बीती यदि कोई कह देता है, क्या कह दे? अपने पर बीती। यदि कोई कह देता है क्या, यदि हम तोड़ने की कोशिश करेंगे दशानन को, दस हैं आनन जिसके अर्थात रावण, ऐसा कहते हैं ना, कितना सारा एक्सप्लेनेशन देना पड़ रहा है। तो हम लोग इस तरीके से उसको एक समास होता है बहुब्रीहि, सुने होंगे कभी, वो डाल दे। और यदि बहुब्रीहि नहीं है तो भी हमको पता है कि दस मतलब अंक वाली बात आ रही है तो द्विगु भी बोल सकते हैं उसे, क्या कह सकते हैं? तो ये सब समास हो जाते हैं। तो समास में किस, किनका मेल होता है? शब्दों का। और संधि में किनका मेल होता है? वर्णों का। वर्ण और शब्द में हमको अंतर पता है ना, अच्छे से पता है सबको। अच्छा, वर्ण और अक्षर में अंतर पता है ना? वर्ण और अक्षर में कंफ्यूज नहीं होगे कभी भी। यदि मुझे जोड़ना है, यदि मैं किसी को भी जोड़ूं, आ, जैसे यदि मैं जोड़ देता हूं, अगर त को मुझे जोड़ना हो, किसी से भी त को जोड़ना हो, त और अ, अगर मैं त ऐसा जोड़ा हुआ हूं तो क्या मैं अभी त के, त के त वाले हिस्से को जोड़ूँगा कि अ वाले हिस्से को जोड़ूँगा? यदि मैं आपको कह दूँ, अगर मैं कह देता हूँ नाथ, अच्छा शब्द है नाथ, यदि मैं इस नाथ में यदि मैं अ जोड़ दूँ और बना दूँ अनाथ, अब क्या है ये? यहाँ पर संधि हुई कि नहीं हुई? नाथ में यदि मैं अ जोड़ देता हूँ तो क्या यहाँ पर संधि हो रही है? हाँ कि ना? नहीं हो रही। अब क्लियर है बात? अ क्या है? एक उपसर्ग। लेकिन अगर मैं इसमें जोड़ना चाहूँ जगत धन नाथ, अब देखना ध्यान से, मैंने जगत में हलंत लगाया है, जगत में हलंत लगाना पड़ा मुझे। अगर मैं जगत में हलंत नहीं लगाता तो क्या होता? अगर मैं जगत में हलंत नहीं लगाता तो ये जगत का त और फिर नाथ, तो वास्तव में यहाँ पर मैं जग को शॉर्टकट ऐसा लिख देता हूँ और त धन अ होता और त का संधि होता किससे? न से, सॉरी अ का संधि होता किससे? न से, जो कि फिर संभव नहीं है। तो ये जगतनाथ हम लोग लिखते बैठे रहते, क्या लिखते? जगतनाथ, जगतनाथ, जगतनाथ। लेकिन हमें पता है कि यहाँ पर इस त का संधि होगा न से, और इस स्थिति में त आधा न में कन्वर्ट होकर के क्या दिखेगा ये? जगन्नाथ। कैसा दिखेगा ये? जगन्नाथ। सुने हैं ना हम सभी? त का न में परिवर्तन होता है, क्यों, कैसे, कौन सा नियम है, बहुत बाद में देखेंगे, आराम से पहले समझते हैं। क्या समझेंगे हम लोग? यदि यहाँ पर हलंत मैं नहीं लगाता तो त के अवर्ण का मेल होता न से, और अवर्ण का मेल वहाँ पर पॉसिबल नहीं है, वहाँ पर जो है कोई भी परिवर्तन नहीं देखने मिलता। हम कह देते जगतनाथ, लो यह आ गया जगतनाथ, लेकिन हम कहते क्या है? जगन्नाथ। और जगन्नाथ बनाने के लिए हमें त को न में जोड़ना जरूरी है। तो संधि के लिए दो चीजों का हमको ध्यान रखना है। पहली चीज क्या? विकार उत्पन्न होना चाहिए, परिवर्तन होना चाहिए, पहली चीज।
दूसरी बात हमें ध्यान रखना है क्या, वर्णों का मेल हो, अक्षरों का मेल ना हो। अक्षरों का मेल होगा सब गड़बड़ हो जाएगा, अक्षर का मेल नहीं होना है। तो कभी भी हम लोग को अगर व्यंजन से साथ संधि, स्वर में तो ये दिक्कत आएगा नहीं, स्वर तो वर्ण भी वही है, अक्षर भी वही है। व्यंजन के अक्षर अलग होते हैं और वर्ण अलग होते हैं। ये हमने वर्णमाला में क्लियर पहले ही कर लिया है। तो वर्ण विच्छेद कितने लोग को नहीं आता, हाथ ऊपर कर लो जल्दी से, क्योंकि अब मैं वही करवाने वाला हूं। वर्ण विच्छेद करना कुछ दिन पहले तक हम लोग कर रहे थे ना, बहुत सारा, एक दो तीन चार पांच छह, ठीक, वीडियो देख करके आओ। अभी मैं सिखाने वाला नहीं हूं वर्ण विच्छेद। क्या सोचे थे मैं पूछूंगा और सिखा दूंगा? ओह चलो, ये हम लोग पहले डिस्कस कर चुके हैं, तो ये आपको एक बार वीडियो देख करके आना है, ठीक है। बात कोई बहुत बड़ी बात नहीं, छोटी छोटी सी बात है, और अभी हम लोग प्रैक्टिस करेंगे, प्रैक्टिस क्वेश्चन में आपको समझ में आने लगेगा, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट बात यह है कि संधि में प्रश्न कैसे आते हैं। हम संधि तो समझ में आ गई भाई, होता क्या है संधि, तो दो वर्णों का मेल होता है, विकार उत्पन्न होता है, उसे संधि कह देते हैं। पूछता क्या है संधि में? कोई भी आपको संधि दे दिया जाएगा और पूछेगा संधि का प्रकार बताइए। क्वेश्चन नंबर वन क्या आता है? संधि का प्रकार बताइए। तो कभी-कभी आसान देता है कि स्वर संधि है, व्यंजन संधि है, विसर्ग संधि, और कभी भी पूछेगा कौन सी स्वर संधि, दीर्घ, यड़, आयादि, गुण, वृद्धि, पता नहीं कितने प्रकार के होते हैं। तो वहां जाकर के घुस करके अंदर क्वेश्चन पूछेगा। क्या आता है पहला क्वेश्चन किस प्रकार का रहता है? संधि का प्रकार बताने पूछेगा पहला। दूसरे प्रकार का क्वेश्चन होता है जहां आपको संधि करने के लिए कहा जाता है। दो शब्द दे देंगे, बोलेंगे आप जोड़ के बताओ, कोई भी दो शब्द जोड़ करके बताने के लिए कहा जाएगा। और दो शब्दों को जोड़ना बड़ा आसान है, लेकिन अगला जो क्वेश्चन आता है ये होती समस्या जब बोल दिया जाता है क्या, संधि विच्छेद करना है। क्या करना है भाई? संधि विच्छेद मतलब कि तोड़ना है। जैसे अगर मैं लिख देता हूं पवन, चलो पवन का संधि विच्छेद करके देखें, पवन में संधि है कि नहीं है? पहली बात तो ये, पवन में संधि होगी? है, कुछ के अनुसार है। चलो बताओ जरा, पवन में अगर संधि है तो कौन सी है? अयादि संधि। गुड, अयादि स्वर संधि। और क्या होगा इसका विच्छेद? पाव की पो। पाव कैसे बोल रहे थे फिर? पाव बोलते तो फिर ये पावन हो जाता भाई। क्या होगा ये? पोधन अन। क्या हो जाएगा? पोधन अन। यदि मैं गलती से इसको पाव बोल दूं तो ये फिर बन जाएगा क्या? पावन बन जाएगा। क्या बन जाएगा? अब पवन और पावन में अंतर है ना, दोनों एक ही बात है, अंतर तो है। अब यहां पर चलो ये थोड़ी सी अंदर की बात हो गई, जितने लोग संधि नहीं पढ़े उनके लिए थोड़ा सा दिक्कत हो जाएगा, लेकिन हम इतना समझें कि इस तरीके से हमको संधि विच्छेद करने के लिए भी आता है।
अगर पोधन अन दिया जाए तो आप पवन बना दोगे, लेकिन पवन बना, पवन दिया जाए तो फिर उससे पोधन अन बनाना थोड़ा मुश्किल है। जगत धन नाथ देगा तो सोच समझ के आप जगन्नाथ लिख सकते हो, लेकिन जगन्नाथ से जगतनाथ बनाना थोड़ा सा मुश्किल है। तो हम पहले बार में संधि पढ़ते हुए पहला प्रैक्टिस हम यही करेंगे, पहले हम जानेंगे संधि के प्रकारों को और उदाहरण के साथ में पढ़ते चले जाएंगे कि क्या-क्या संधि होते हैं, उदाहरण देखते चलेंगे। और दूसरी बार फिर से हम संधि पढ़ेंगे, रिवर्स स्टडी करेंगे, जहां पर हमारे सामने पूरा बोर्ड भर के होगा बहुत सारा शब्द और उसको इत्मीनान से तोड़ते बैठे रहोगे आप लोग, ठीक है। तोड़ तोड़ के देखेंगे, जब सभी संधि को पढ़ लिया जाए तब ये काम थोड़ा सा ज्यादा अच्छा होगा, ताकि आप कंफ्यूज हो, गलत बनाओ, जो गलतियां करनी है आजकल में यहीं की यहीं कर डालनी है, ठीक है। तो संधि पढ़ना चालू करते हैं हम लोग। संधि की परिभाषा लिख लीजिए जल्दी से, क्या है संधि? ठीक है बात, क्या क्या पढ़ना है इसमें संधि में हमको, और इन दोनों ही चीजों को हाईलाइट करके रखना। ये हर किताब में पहला लाइन ये लिखा रहता है, लेकिन कभी ध्यान देते नहीं हो तुम लोग, हाँ? और बता देते हो यहां पर एकता में संधि है बोल रहे हैं, बताओ भला, एकता में संधि नहीं, एकता में क्या है? शक्ति है, बल है। दो वर्णों के मेल से उत्पन्न विकार को संधि कहते हैं। संधि होते कितने प्रकार के हैं? संधि कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं। संधि होती कैसी है, संधि होता कैसे? देखो यहां पर हमेशा हमको ध्यान रखना है कि जो पहला शब्द होगा, कोई भी पहला शब्द, पहला शब्द का अंतिम वर्ण, क्या देखेंगे हम लोग? पहले शब्द का अंतिम वर्ण, पहले शब्द का अंतिम वर्ण, और उसके साथ संधि करेंगे किसका? दूसरे शब्द के प्रथम वर्ण का। पहले शब्द के अंतिम वर्ण का और दूसरे शब्द के प्रथम वर्ण का, इन दोनों की होती संधि। जैसे यदि मैं यहां पर लिख देता हूं कोई एक शब्द, विद्या धन आलय, विद्या धन आलय, यहां पर क्या है? अंतिम वर्ण क्या है इसका? विद्या का अंतिम वर्ण बोलो जल्दी से, आ। क्या है यहां पर? और आलय का आ और आ से क्या बनेगा? तो बन गया क्या? क्या बन गया भाई? ये लो, विद्यालय बना लिए। ठीक है, क्या बना लिए हम लोग? विद्यालय बना लिए। यदि मैं यहां पर लिख देता हूं जैसे तत्, और यहां पर लिख देता हूं क्या? लीन। क्या लिख दूं? तत् और लीन। यहां पर अंतिम वर्ण क्या है यहां पर? आधा त। और यहां पर क्या है?
ल, और ई तो बाद की बात है ना, ई तो बाद की बात है, ईन। तो यहां पर क्या परिवर्तन आएगा? इससे बन जाएगा, हाँ तल्लीन। अभी तल्लीन कह सकते हो ना, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तत्धनलीन से तल्लीन कहना बहुत आसान है। चलो मेरे लिए जरा आप इसको तोड़ करके बताओ। निरोग क्या हो जाएगा? निधन, और निधन रोग मैं ऐसा लिखूंगा, कैसा आएगा? शाबाश, बहुत बढ़िया, निधन रोग, ये आ जाएगा क्या? निरोग। ठीक है बात। यहां पर होता है मात्रा में परिवर्तन। अब इसको लेकर के कुछ के मन में एक समस्या आ सकती, सर हम तो किताबों में निरोग ऐसा भी लिखे हुए देखे हैं। देखे हो कि नहीं देखे हो कभी? देखे हो पक्का? निरोग ऐसा होता है कि ऐसा होता है? करो योग रहो निरोग, वाह शाबाश, ये भी अच्छा है। ये वाला निरोग लिखा था कि ये वाला निरोग लिखा था? ऐसा वाला लिखा था। यह भी ठीक वैसा ही है जैसा मैंने आपको कहा था कि वास्तविकता में होता है क्या? चिन्ह, लेकिन हमने अब तद्भव रूप में मान लिया है क्या? चिन्ह। वैसे ही याद रखना, कभी भी आपको लिखना हो नीरज, आप ऐसा नीरज लिखते हो। यदि आपको लिखना हो नीरस, आप ऐसा नीरस लिखते हो। ठीक उसी प्रकार आपको निरोग भी ऐसा ही लिखना चाहिए, लेकिन निरोग को इतने बार इतने जगह ऐसा निरोग लिखा गया है कि अब जो है कहा जाता है कि यह इसका तद्भव रूप है और ये इसका तत्सम रूप है। ठीक है बात समझ में आ रही बातें? ये तद्भव रूप में स्वीकार कर लिया गया है, लेकिन आप नीरज को ऐसा मत लिख देना कभी, ये अस्वीकार्य है भाई। नीरज ऐसा नहीं होगा कभी भी, निरोग ऐसा बना दिए। नियमतः निरोग भी ऐसा ही होना चाहिए था, लिख देते हैं ऐसा, और अब वह तद्भव रूप में स्वीकार कर लिया गया है। ठीक है बात। इसीलिए मैं कहता हूं कि vartani शुद्धिकरण कोई एक क्लास नहीं है, बल्कि लगातार सीखे जाने वाली प्रक्रिया है। ठीक है, चलो, बहुत सारे लोग कुछ कुछ क्लासेस मिस करते रहते हो और फिर लास्ट में आकर के सर vartani शुद्धिकरण का बहुत सारा शब्द आता है, सर सर vartani कैसे पढ़ें, सर नहीं पढ़ सकते vartani. कोई दुनिया का व्यक्ति तुमको एक दिन में vartani नहीं पढ़ा सकता। वो आज से लेकर के हिंदी के अंतिम कक्षा तक vartani शुद्धिकरण लगातार जारी रहेगी। ठीक है बात। चलो, तो ये हो गया हमारे पास में क्या? निधन रोग निरोग। हम लोग, अच्छा तुम लोग जब ये इतना अच्छा निरोग को बता लिए, ये तल्लीन बता रहे हो, तो संधि तो पढ़े हुए लोग हो, तुम लोग पढ़े लिखे लोग हो, फिर ये अचानक एक धनता एकता इतना गंदा आंसर कैसे हो गया था भाई?
ठीक ठाक आंसर तो करना चालू कर लिए थे अब। चलो अच्छी बात है। चलिए तो देखते हैं संधि के प्रकार कितने होते हैं, ठीक है? सीधे सीधे संधि समझ में आ रही ना बात सबको? संधि का मतलब क्या होता है, करना क्या होता है, ये तो समझ में आ रहा है। अब पढ़ते हैं संधि, ठीक है? बहुत बड़ी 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 परिभाषा नहीं लिखेंगे, छोटी छोटी चीजों को गौर करना जरूरी है। और खास करके हिंदी जैसे विषय में, खास कर मैं संज्ञा सर्वनाम पढ़ाऊंगा तो आकर के फटाफट परिभाषा लिखना चालू मत करना मुझे सुन के। वो परिभाषा कक्षा छठवीं की किताब में भी दिया हुआ है, और जो दिया है उसी को ही बस बताऊंगा मैं, छठवीं कक्षा की ही बात है, उसी को लिख करके क्या करोगे, सोचा करो, बस सोचना है यहां क्लास में। तो बताओ संधि के प्रकार हैं तीन। फिर से एक सोचने वाला प्रश्न, तीन प्रकार होते हैं, कौन कौन से तीन प्रकार होते हैं? स्वर, व्यंजन और ठीक। संधि के प्रकार हम देख लेते हैं। यह है संधि, और संधि के प्रकार आप लोगों के अनुसार होता है स्वर, एक होता है व्यंजन, और एक होता है विसर्ग होता है। एक चीज बताओ, वर्ण कितने प्रकार के होते हैं? वर्णों को कितने भाग में बांटा गया है? और जो पुराने स्टूडेंट है वो लोग अभी थोड़ी देर के लिए शांत रहेंगे, ठीक है, जो एक बार पढ़ चुके हैं। हाँ, एक दो लोग ही है ना ऐसे, कौन कौन हिंदी मुझी से एक बार और पढ़ चुके हैं? एक, अच्छा केवल एक, हाँ नंदनी शांत रहेगी बस, बाकी नंदनी एक तरफ और बाकी सौ एक तरफ। चलो अब करते तुलना, ठीक। अब बताओ मुझे जरा कि संधि एक, संधि के प्रकार होते हैं स्वर, व्यंजन और विसर्ग। अगर मैं वर्णमाला वाले चैप्टर पर दोबारा जाने की कोशिश करूं तो मुझे बताइए जरा, वर्णमाला को हम लोग कितने भाग में बांटते हैं? या तो स्वर या तो व्यंजन, और बीच में एक लूप होल निकलता है, क्या? अयोगवाह। क्या निकलता है? तो यहां पर अयोगवाह लिख ना लिखकर केवल विसर्ग क्यों लिखा हमने? प्रश्न समझ पा रहे हो मेरा? स्वर संधि होती है, व्यंजन संधि होती है, तो यहां अयोगवाह संधि होनी चाहिए ना, और अयोगवाह संधि हो ना होकर के विसर्ग संधि है तो क्यों, आखिर क्यों अनुस्वर की संधि नहीं है? प्रश्न दूसरा मैं परिवर्तित करके पूछ लूं, अनुस्वर संधि क्यों नहीं, केवल विसर्ग संधि ही क्यों, ये क्यों नहीं? अयोगवाह के तो दो रूप है हमारे पास, विसर्ग और अनुस्वर। अनुस्वर संधि क्यों नहीं, विसर्ग संधि ही क्यों? मस्त पढ़ करके तो आए हो, बचपन से पढ़ते आए हो, ऐसा ही थोड़ी है। मन धन योग मनो योग, क्या क्या नहीं रट करके बैठे थे, हैं, उड़ गई धज्जियां।
इंग्लिश मीडियम वालों खुश हो जाओ। ये हिंदी मीडियम वालों से ऐसे प्रश्न मैं जरूर करता हूं ताकि इंग्लिश वालों का क्या है मनोबल बढ़ता रहे कि हिंदी वालों को भी आता जाता कुछ है नहीं वैसे। ठीक है, चलो पढ़ करके बैठे थे, सोचे नहीं कभी, यही दिक्कत है, दिक्कत यहीं पर है। क्या विसर्ग क्यों, अनुस्वर क्यों नहीं? अगर अनुस्वर और विसर्ग दोनों अगर संधि होती तो हम अयोगवाह संधि लिख देते, सीधी सीधी बात है। स्वर संधि, व्यंजन संधि, अयोगवाह संधि। अनुस्वर क्या है? चलो मेरे लिए कुछ शब्द लिख करके बताओ, लिखो मेरे लिए जरा। अंकित, अंजलि। जैसे यदि मैं लिखता हूं क्या यहां पर अंजलि, क्या लिखा मैंने? अंजलि लिखे हम लोग। और यहां मैं लिख देता हूं जैसे गीत, क्या लिख दिया मैंने? गीत। या चलो मैं लिख देता हूं गीता, क्या लिख दिया? अब एक गीता लड़की है, एक है कौन? अंजलि। अगर इसमें मुझे संधि करानी हो तो मुझे एक चीज बताओ, इसका अंतिम वर्ण क्या है? आ। इसका प्रथम वर्ण क्या है? अंक की अ। ठीक है, और दोनों मिलकर के बन जाएंगे क्या? और इसलिए हमारे सामने नया शब्द क्या जाएगा? ये आगे क्या? गीतांजलि। ठीक है बात। अब समझना ध्यान से, यदि मैं अंग के साथ संधि कराना भी चाहूं तो भी संधि वास्तव में किसका हो रहा है? मतलब अनुस्वर का संधि हुआ क्या? ठीक। अब मुझे एक चीज बताओ, तुम मुझे लिख करके बताओ, अहंग, अहम, ऐसे लिखते हैं हम, ऐसा लिखते हैं ना? लेकिन जब इसे मुझे वर्ण विच्छेद करना हो तो मैं लिख सकता हूं इसे क्या? अहम। अगर मैं अहम का वर्ण विच्छेद करूंगा तो मैं ऐसा तो नहीं लिखूंगा अ ह, फिर उसके बाद में अ अंग, ऐसा तो नहीं लिखूंगा। मैं वास्तव में क्या लिखता हूं इसको? अंतिम में क्या लिखूंगा मैं? चलो ऐसे कुछ और भी मुझे ऐसे कुछ शब्द बोल करके बता दो जिसके अंतिम में अंग की मात्रा आती हो। स्वयं, यदि मैं स्वयं को भी लिखूं, यदि मैं लिखता हूं स्वयं, तो स्वयं को भी तो वह वास्तव में ऐसा ही लिखता हूं। क्या हो जाता है ये? त्वम, त्वम में भी म ही आएगा। सत्यम, मतलब समझ पा रहे हो मेरा? कहने का मतलब हम कभी भी अंक की मात्रा के साथ अंत करना चाहें किसी शब्द का, तो वहाँ पर वास्तव में अंतिम वर्ण होता है क्या? म। क्या होता है? कभी भी अंक की मात्रा नहीं होती, क्या होता है भाई? म। तो ये तो एक प्रकार का क्या है? व्यंजन है ना। ये क्या हो जाता है? तो कुल मिलाकर के अनुस्वर जो है ना प्रथम वर्ण में शामिल होता है संधि में, ना ही अंतिम वर्ण बन के शामिल होता है संधि में। अनुस्वर का संधि होता ही नहीं है, अनुस्वर का संधि होता ही नहीं, ना कभी वो अंतिम वर्ण में आ रहा है, ना कभी भी प्रथम वर्ण में आ रहा है। तो जब किसी भी शब्द के अंतिम या प्रथम में वो आ ही नहीं रहा है तो संधि हो पाएगा क्या? तो जब अनुस्वर का संधि नहीं हो रहा है तो बिना तब इसको अयोगवाह संधि बोल के क्या फायदा? इसलिए हम कह देते हैं क्या सीधा विसर्ग संधि। समझे अब बात को? हाँ कि ना? हम कहेंगे क्या केवल विसर्ग संधि, अनुस्वर संधि हम इसलिए कभी भी नहीं पढ़ते। ठीक है बात? चलो, तो ये हमको बात समझ में आ गई, स्वर व्यंजन और होता है केवल विसर्ग संधि, न कि अयोगवाह संधि। अब बात करते हैं कि आखिर कब किस स्थिति में स्वर संधि कहेंगे। स्वर संधि किसे कहते हैं जल्दी बता दो। स्वर संधि कब कहेंगे? स्वर प्लस, यदि प्रथम शब्द का अंतिम वर्ण स्वर हो और द्वितीय शब्द का प्रथम वर्ण भी स्वर हो, तब क्या होगी? तब क्या होगी? अब ये थोड़ा सा बार बार बोलने में थोड़ा सा दिक्कत है, इसलिए मैं लिख देता हूँ स्वर धन स्वर, स्वरों का योग हो। और योग कब होगा? प्रथम शब्द का अंतिम वर्ण और द्वितीय शब्द का प्रथम वर्ण, तब होगा स्वर संधि। यदि गलती से स्वर के साथ व्यंजन का मेल हो या व्यंजन के साथ स्वर का मेल हो या व्यंजन के साथ व्यंजन का मेल हो, क्या कह देंगे हम उसे? क्या कह देंगे उसे? व्यंजन संधि कह देंगे। क्या कह देंगे? व्यंजन संधि कह देंगे। अब विसर्ग में देखो, विसर्ग में भी ऐसे ही लिखूं क्या मैं? विसर्ग के साथ स्वर, विसर्ग के साथ व्यंजन, या व्यंजन के साथ विसर्ग, या स्वर के साथ विसर्ग, ऐसा होगा? विसर्ग के साथ किसका मेल होना चाहिए? स्वर का। या विसर्ग के साथ किसका मेल होना चाहिए? व्यंजन का। होगा ऐसा? साथ ही साथ क्या मैं ऐसा लिख सकता हूँ कि व्यंजन के साथ विसर्ग का मेल हो, व्यंजन पर विसर्ग, ऐसा भी तो हो सकता है ना? या स्वर के साथ विसर्ग हो सकता है कि नहीं हो सकता है? अब दो प्रकार के आंसर आ रहे हैं, यस सर और नो सर। यस सर वाले हाथ ऊपर करो, एक दो तीन, खाली। ये ऐसे क्यों कर रहे हो भाई? ये क्या, क्या बंदूक चलाने की कोशिश है क्या? हाँ अच्छे से हाथ ऊपर करो। और तुम? हाँ देखो दो, बस। और हाँ बोलने वाले, ये ना बोलने वाले कितने लोगों को लगता है कि ऐसा नहीं हो सकता?
अरे अब बाकी लोग, ये तो बड़ी दुविधा की बात है। संधि पढ़ना भी चालू नहीं, तुम लोग जबरदस्ती ऐसा मत सोचो भाई कि संधि बहुत कठिन हो जाता है तो सर इसमें बहुत ज्यादा बुद्धि लगाना पड़ता है। इतना बुद्धि तो है तब तो डिप्टी कलेक्टर बनोगे भाई। ये हिंदी तो सबसे आसान विषय है। ये कौन सा मार्ग तुम्हारा बहुत बड़ा इतिहास की बात बता रहा हूं मैं, है या कोई संविधान? संविधान में होता है दिक्कत। आर्टिकल 14 विधि का समान संरक्षण और विधि के समक्ष समता, वो समान संरक्षण है कि समता है कि दिमाग हो जाता है गुल। ज्यादा आसान लग गया। हाँ चलो तो देखो यहां पर पहली बात तो ये भाई कि संधि का नियम, दो बातों को ध्यान रखोगे आपको उत्तर मिल जाएगा। पहली बात, संधि होता कैसे है? प्रथम शब्द का अंतिम वर्ण और द्वितीय शब्द का, द्वितीय शब्द के प्रथम वर्ण के साथ होता है, हाँ कि ना? यदि मैं व्यंजन के साथ विसर्ग को मिलाना चाहूं तो विसर्ग पहले आएगा क्या कभी? कभी कभी भी तुमने कोई भी शब्द ऐसा, जैसे अगर मैं लिखता हूं प्रातः, जैसे मैं अगर लिखता हूं, चलो दुख भी ऐसा लिख देता हूं, पहले में ही लगा है ना विसर्ग, तो क्या विसर्ग सामने लगा है? कभी आज तक जिंदगी में ऐसा देखे हो कि अह पहले लगा हो उसके बाद में शब्द लिखा हो? देखे हो कभी? तो दूसरे शब्द का पहला वर्ण अह कैसे हो सकता है, विसर्ग कैसे हो सकता है? संभव है? जो चीज संभव ही नहीं फिर ऐसा विचार क्यों करना? समझ में आई बात? नियम नहीं है, कहीं किताब में लिखा नहीं मिलेगा तुमको, तुमको बुद्धि लगाना है कि ऐसा होता क्यों नहीं है। बुद्धि लगाओ कि क्यों अनुस्वर के साथ संधि नहीं होता, क्यों विसर्ग पहला दूसरा शब्द क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि विसर्ग कभी भी किसी भी शब्द का प्रथम वर्ण हो ही नहीं सकता। तो जब वह प्रथम वर्ण हो ही नहीं सकता तो ऐसी स्थिति संभव है क्या? तो कुल मिलाकर के संधि की कौन कौन सी स्थितियां हमारे पास संभव है? या तो स्वर में स्वर मिले, या तो स्वर में व्यंजन, व्यंजन में स्वर, या व्यंजन में व्यंजन, या तो फिर मिलेंगे विसर्ग में स्वर। ये तीन कंडीशन है। ये तीन कंडीशन के बारे में हमको अध्ययन करना होता है। स्वर के साथ में यदि मेल हो रहा हो तो क्या है? स्वर और स्वर, स्वर। और यदि एक तरफ विसर्ग आ गया तो है विसर्ग संधि, और इन दोनों के अलावा बचे खुचे सारे सारे कहा जाएंगे? व्यंजन संधि में। हाँ कि ना? बात समझ में आ गई? क्लियर है एकदम कॉन्सेप्ट? तो अगर ये क्लियर है तब फिर हम लोग लिख पाएंगे परिभाषा। ऐसे यूं ही कुछ भी परिभाषा लिखते नहीं चलेंगे। चलो लिख लो इसको जल्दी से, लिख लीजिए जल्दी से कि स्वर संधि होता क्या है, व्यंजन संधि होता क्या है और विसर्ग क्या होता है। जो नहीं होता लिखा हूं ना, जो मैं काटा हूं वो भी लिख ही लेना, क्योंकि आज नहीं तो कल फिर कंफ्यूज हो जाओगे। बोले सर पता नहीं क्या तो था नियम, कोई लिखित नियम नहीं है ये, सोचने की बात थी। चलिए लिखिए जल्दी से।
अरे इसी को लिखना है, हाँ हो गया क्या ये? हटा दे इसको। चलो तो देखते हैं अब हम पहला स्टार्ट करते हैं स्वर संधि से ही, कि आखिर स्वर संधि होता क्या है। चलिए तो टॉपिक डाल दीजिएगा स्वर संधि। अब पढ़ते हैं स्वर संधि। स्वर संधि भी कुछ अलग-अलग प्रकार के होते हैं क्या? कितने प्रकार के होते हैं भाई स्वर संधि? पांच प्रकार के होते हैं। अरे बाप रे, ज्यादा हो गया तो। पांच प्रकार के होते हैं संधि, स्वर संधि। चलो ठीक है, कोशिश करेंगे पांचों प्रकार पढ़ते हैं, देखते हैं। स्वर संधि पढ़ने के लिए हमें किस चीज की आवश्यकता है? सबसे पहली बात वर्णमाला में स्वरों की। तो जल्दी से पहले स्वरों को लिख लेते हैं। चलो लिखवा दो मुझे भी जरा, क्या क्या होता है बोलते जाओ। अ, आ, ई, ई, उ, उ, री, फिर ए, ऐ, ओ, औ। ठीक है बात, इतना ही होता है स्वर हमारे पास। अब इन्हीं स्वरों के साथ करना है हमको कुछ तो ऐसा तालमेल बनाना है जिससे अलग-अलग प्रकार की संधि हो। बहुत आसान है संधि को समझना, बस उदाहरण सहित हम लोग को देखते चलना है। परिभाषा परिभाषा वो आप लोग इत्मीनान से लिखवाता रहूंगा तब लिखना। जैसे स्वर संधि, अब मुझे कोई स्वर संधि की परिभाषा बोल करके बता दो, किसी को लगता है स्वर संधि परिभाषा बोल सके? किसे कहेंगे स्वर संधि? बस बहुत आसान, दो स्वरों के मेल से उत्पन्न विकार को स्वर संधि कहते हैं। संधि की परिभाषा क्या है? दो वर्णों के मेल से उत्पन्न विकार को संधि कहते हैं। अब हम लोग चूंकि स्वर पढ़ रहे हैं और स्वर में हमको पता है कि सिर्फ स्वरों का ही क्या होना है, मेल, तो हम कहेंगे दो स्वरों के मेल से उत्पन्न विकार को स्वर संधि कहते हैं। यदि मुझे व्यंजन संधि की परिभाषा बोलनी हो तो मैं कैसे कहूंगा? दो, ना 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 ना, यदि स्वर एवं व्यंजन या व्यंजन एवं स्वर या व्यंजन एवं व्यंजन का मेल हो तब उत्पन्न विकार को व्यंजन संधि कहते हैं। तीन कंडीशन लिखे थे ना, बस सिंपल। तो परिभाषा लिखना बहुत मायने नहीं है, मायने क्या है अब देखो। स्वर संधि, स्वर संधि के आपके अनुसार, आप लोगों के अनुसार कहा है आपने कुछ विशेष प्रकार होते हैं। कौन कौन से प्रकार बोलो तो जरा, चलो चलो जल्दी जल्दी बोलते चले जाते हैं। देखो सबसे पहला होता है क्या हमारे पास? दीर्घ स्वर संधि। क्या होता है भाई? दीर्घ स्वर संधि। दीर्घ स्वर संधि के बाद में कौन सा संधि होता है भाई? दीर्घ के बाद में गुण स्वर संधि। ठीक है, गुण स्वर संधि। गुण के बाद में वृद्धि, चलो वृद्धि स्वर संधि। वृद्धि के बाद में यण स्वर संधि, ये लो भाई यण स्वर संधि। और फिर अयादि स्वर संधि। कितने होते हैं भाई ये? पांच हो गए। कितने हुए ना? कितने स्वर संधि देख लिए हम लोग? दीर्घ, गुण, वृद्धि, यण और अयादि। फिर से देखो क्या क्या देखा हमने। पांच प्रकार के होते संधियां, और इनको इन्हीं क्रम में याद रखो, ज्यादा बेहतर है। इस क्रम के मायने आपको अभी समझ में आने लग जाएंगे, ठीक है। इसी क्रम में याद रखना है। क्या क्या होता है स्वर संधि, बोलो जल्दी से। ठीक है बात। अब देखते हैं कि ये होते क्या है, ठीक है बात। सबसे पहले देखो एक संधि है क्या? दीर्घ। सबसे पहले क्या है? दीर्घ स्वर संधि। दीर्घ स्वर संधि किसे कहते हैं? तो ध्यान से देखना, जब कभी भी दो समान स्वर जैसे अ और आ ये मिले, या ई या ई मिले, या उ या उ मिले, और इनका मेल हो भी कैसा, इनका मेल ऐसा हो कि अ में अ या आ में अ या आ मिले तो रिजल्ट हमेशा क्या आएगा? आ। क्या आएगा? ठीक वैसे ही इनका कॉम्बिनेशन कैसा भी हो रिजल्ट क्या आएगा हमेशा? बड़ा ई। और इनका कॉम्बिनेशन कैसा भी हो रिजल्ट हमेशा क्या आएगा? बड़ा ओ। चाहे छोटे छोटे मिले, चाहे छोटे बड़े मिले, चाहे बड़े छोटे मिले या बड़े बड़े मिले, हमेशा आंसर क्या आना चाहिए? बड़ा में आएगा, दीर्घ में आएगा, तब उसे क्या कहेंगे? दीर्घ स्वर संधि। और मेल होना है आपस में ही, आपस में मेल होना, यह बात एकदम तय है। तो अ में अ जैसे हम लोग मिला वैसे ही इसको बोलेंगे ई और ई, ई, ई और ई, ई, और ई और ई, ई, या ई और ई। अब मुझे बताओ, यदि ये बात आपको पता हो और उसके बाद यदि आप नाम लिख करके आते हो क्या, रवीश कुमार, ये सही है या गलत है? ये सही है या गलत है? हमें समझ में आएगा ये गलत है। क्यों? हम जानते हैं ये बनेगा किससे? रविधन, रविधन, रविधन ईस से बनेगा ये। अब रविधन ईस से बना है, कुछ भी हो, इधर छोटा हो इधर बड़ा हो, बड़ा हो छोटा, कुछ भी हो, हमेशा आंसर क्या आना चाहिए? क्या आना चाहिए? समझ रहे हो कैसे, किस तरीके से पढ़ने से vartani शुद्ध होना है? तो ये केवल बात रटने की नहीं कि किसमें क्या होता है, आपको समझना भी है, समझते चलना है। ठीक है बात? चलो तो समझते हैं दो चार उदाहरणों के माध्यम से। दीर्घ स्वर संधि क्या होती है? मैंने कहा जब दो समान क्या है स्वर, दो समान स्वर आपस में मिलते हैं तो सदैव उनका उत्तर जो है क्या आएगा, उनके दीर्घ रूप में आएगा। जैसे आ, ई, उ। क्या क्या बोले हमने? चलो लिखो तो कुछ उदाहरण दो चार इसमें जोड़ जोड़ करके बताओ। आ, ई, उ में जोड़ करके बताओ जल्दी से। जैसे विद्याधन आलय, लिखो विद्याधन आलय। आंसर लिखते जाओ जल्दी जल्दी से, जो भी शब्द मैं कहूं उसका। विद्याधन आलय, जैसे लिखेगा एक धन अंकी, विद्याधन आलय, एक धन अंकी। चरण धन अमृत, चरण धन अमृत। देवधन आगमन, द्रोणधन आचार्य, द्रोणधन आचार्य। दिव्यधन अस्त्र, दिव्यधन अस्त्र। दीनधन अंक, श्वेतधन अंबर, श्वेतधन अंबर। देवधन आलय, छात्रधन आवास, गजधन आलय, अतिधन इंद्रिय, अतिधन इंद्रिय। कविधन इंद्र, गिरिधर इंद्र, रविधन इंद्र, कपिधन ईश, कविधन ईश, कविधन ईश, कपिधन ईश, हरिधन ईश, मुनिधन ईश। याद रखना, इंद्र में छोटा ई और ईश में बड़ा ई होता है। इंद्र में छोटा ई और ईश में बड़ा ई, ईश्वर वाला और इंद्र दोनों ही शब्द से परिचित हैं आप लोग। फिर लिखो सुधन उक्ति, सुधन उक्ति, साधुधन ऊर्जा, साधुधन ऊर्जा, भानुधन उदय, लघुधन उर्मी, वधुधन उत्सव। अब बताओ इतने शब्दों में से कौन सा ऐसा शब्द है जो नहीं बन रहा? जल्दी लिख लो, जल्दी से लिख लो, एकदम जल्दी से लिख लो। पहला क्या लिखे हम लोग, जल्दी बताओ। विद्याधन आलय, विद्यालय, आसान है। दूसरा एक धन एकांकी, अभी लिखे भी थे हम लोग, एक धन अंकी एकांकी। फिर चरण धन अमृत, चरणामृत हो जाएगा। कैसे लिखेंगे इसको? चरणामृत ऐसा लिखेंगे ना, ठीक है। फिर अगला देवधन आगमन, देवागमन लिख सकते हैं ऐसा सभी। चलो फिर अगला द्रोणधन आचार्य, द्रोणाचार्य। जिससे भी, जिसको भी लगे कि सर ये वाला मैं नहीं लिख पाया हूं, बेझिझक हाथ ऊपर करना, वो लिख के बताऊंगा। चूंकि ये पहला और बहुत आसान है इसलिए मैं ज्यादा लिख नहीं रहा हूं, ठीक है। फिर अगला दिव्यधन अस्त्र, दिव्यास्त्र, लिख लिए सभी दिव्यास्त्र। फिर अगला दीनधन अंक, दिनांक, दीनधन अंक दिनांक। फिर देखो एक चीज दिनांक में कई लोगों की आदत होती दिनांक ऐसा लिखने की, दीन धन अंक लिखे हम लोग, दीन धन अंक लिखे, हम लिखेंगे हमेशा क्या? दिनांक। क्या लिखेंगे? दिनांक। चलो आगे, श्वेत धन अंबर, श्वेतांबर, श्वेतांबर सुना सुना सा लग रहा है, इतिहास में कुछ महत्व क्या है इसका? जैन मत से संबंधित है ना, श्वेतांबर दिगंबर वाली। चलो फिर अगला देवधन आलय, देवालय, ठीक है। छात्र धन, अब समस्या यह है कि छात्रावास का यदि संधि विच्छेद करने के लिए कहा जाए, छात्रावास से संधि विच्छेद करके बताओ, किसी के सामने बोर्ड टंगा हुआ है छात्रावास, छात्र धनावास की छात्र धनावास, ये तो समस्या हो गई ना। हाँ तो ब्रैकेट में लिख दो फिर बॉयज हॉस्टल गर्ल्स हॉस्टल तब बनेगा। देखो अ और अ और आ भी आ होना है, आ और आ भी आ होना है, है ना। तो इसलिए ऐसे शब्दों से थोड़ा बच करके चलना पड़ता है, ठीक है। ऐसे एकाध एकाध ही ऐसा कुछ, अ, क्या है परेशानी होगी, बाकी आपके एग्जाम में ऐसी परेशानी आपको नहीं मिलेगी, ठीक है। वहां पर एक आंसर मिलेगा आपको। चलो अगला क्या है, गजधन, गजधन आलय। अरे गजधन आनंद बोला होगा भाई, अरे गजालय क्या होता, अरे यार गजधन आनंद करो यार, अरे गजब ही हो गया यार ये तो, गजधन आनंद गजानन, ओहो चलो ठीक है, वो फ्लो फ्लो में निकल गया होगा, ठीक है। छात्र धन आलय के छात्रालय ऐसा के चक्कर में गजधन आलय, गजधन आनंद लिखेंगे भाई, गजानन, क्या लिखेंगे, गजानन, सब लिख सकते हैं इसको। अगला क्या है, अतिधन, हाँ ये कैसे लिखेंगे हम, अति, अति ऐसा लिखेंगे कि अति ऐसा लिखेंगे, पहला की दूसरा, शाबाश दूसरा। फिर उसके बाद क्या लिखेंगे, इंद्रिय, इंद्रिय ऐसा लिखेंगे, ऐसा लिखेंगे, ऐसा लिखेंगे, पक्का। और चाहे तो हम इंद्रिय ऐसा लिखें, ज्यादा सुंदर दिखेगा, ठीक है बात। तो खैर जैसा भी हो अंततः बनेगा कैसा, अतीन्द्रिय, हाँ कि ना। अब तो ऐसा बन जाएगा ना। फिर अगला कवि धन, अब कवि कैसा लिखते हैं, कवि में छोटा धन छोटा इंद्र, और क्या बन जाएगा फिर ये, अब बन गया कविंद्र, अब क्या बन गया, कविंद्र, ठीक। अगला रविधन इंद्र, रवि में भी तो क्या होता है? छोटा, और इंद्र भी छोटा, लेकिन दोनों मिलकर के बनेंगे क्या? बड़ा। कभी भी बीच में आ रहा है वो छोटा ई हो ही नहीं सकता। ये बात तो स्पष्ट समझ में आ रही है आपको। कविंद्र, रविंद्र, अतीन्द्रिय, जैसा भी हो। अगला, कपिधन ईश, कपि कैसा होता है? छोटा बड़ा। और ईश क्या होता है? छोटा बड़ा। तब लिखेंगे हम क्या? कपीश। क्या लिखेंगे हम? कपीश लिखेंगे। ठीक है, अगला, हरिधन ईश, हरि में छोटा बड़ा, छोटा, और ईश में बड़ा। और फिर क्या लिखेंगे हम? क्या लिखेंगे? हरीश लिखेंगे। ये लो भाई हरीश। अब कोई किसी का नाम हरीश है तो गलती से छोटा ही की मात्रा तो नहीं लगा दोगे उसमें। हरीश में हमेशा क्या होना चाहिए? बड़े की मात्रा। इतना तो समझ में आ गया। अगला बोलो, मुनिधन, मुनि में छोटा बड़ा और ईश में अंततः बड़ी। ये लो भाई मुनीश। फिर क्या हो जाएगा? सुधन उक्ति, सु में छोटा कि बड़ा? छोटा, और उक्ति में छोटा उ। ये लो भाई, लेकिन बनती क्या है आगे चल के? ये सुक्ति। क्या हो गया ये? सुक्ति। ठीक है, अगला बोलो, साधु में छोटा कि बड़ा? धन ऊर्जा में बड़ा ऊर्जा। ठीक है, बड़ा उ हो गया। अब बन क्या गया ये? साधुर्जा। क्या हो गया ये? साधुर्जा। ये लो। अगला, भानु में छोटा कि बड़ा? भानु छोटा और उदय, तब फिर क्या बन गया ये? अब बोलेंगे भानुदय। अगला, लघुधन उर्मी, लघु में छोटा कि बड़ा? उर्मी में छोटा, पक्का? चलो ठीक है, छोटा लगाते हैं। अब इसके बाद में क्या हो जाएगा? लघुर्मी। क्या हो गया? चलो अगला क्या है हमारे पास? वधु में छोटा कि बड़ा? वधु में छोटा और उत्सव, लेकिन जब बोलेंगे वधुत्सव तो वधुत्सव क्या हो जाएगा ये? वधुत्सव, बड़ा हो गया। ठीक है बात। तो इस तरीके से हम देखेंगे। अच्छा और भी है क्या? ये आखिरी था। कुल मिलाकर के हम देखते हैं कि बार बार क्या होते जा रहा है, चाहे वो ई की मात्रा हो, चाहे वो क्या हो, उ की मात्रा हो, ये सब क्या होते गए, बड़े उ में या बड़े ई में या आ में बदलते चले गए। यही है क्या? क्या हो गया? म में, हाँ ठीक है। चलो लिखो जल्दी से।
लिख लिए? पक्का? अब उर्मी को बड़ा कर लो, उर्मी बड़ा वो होता है। चलो भाई, अरे उर्मिला छोटा। चलिए, तो यह है दीर्घ, और सबसे आसान था क्या? दीर्घ स्वर संधि। सबसे आसान है दीर्घ स्वर संधि। इसके बाद देखते हैं हम लोग क्या? गुण। गुण किसे कहते हैं भाई? लिख लिए ना इनको? चलो, गुण किसे कहते हैं जल्दी बताओ। <laughs> देखिए, आ, ई और उ, इन्हें कहते हैं क्या? दीर्घ। अब देखो यहाँ पर ध्यान से, हमने कैसा कॉम्बिनेशन बनाया, हमने कैसा कॉम्बिनेशन बनाया जिसमें दो आपस में ही छोटे छोटे वाले या छोटे बड़े या बड़े छोटे या बड़े बड़े आपस में मिले और बना लिए क्या? आ, ई और उ, ऐसा बनाए। अब हम लोग चलते हैं थोड़ा आगे, बढ़ते हैं आगे और बनाएँगे कुछ नया। अब क्या बनाएँगे हम? अब हम जोड़ेंगे इसको, एक बॉक्स में बंद कर लो अ और आ को, और इसको मिला करके देखते हैं किसी किसी दूसरे के साथ। जब हमने अ और आ को मिलाने की कोशिश किया ई और ई से, तो हमें मिला अ या आ को ई या ई से मिलाए तो हमें मिलता है क्या? ए। क्या मिलता है? ए। ठीक उसी प्रकार यदि मैं अ या आ को उ या उ में मिलाने की कोशिश किया तो मुझे मिला ओ। क्या मुझे मिला? मुझे ओ। और ठीक इसी प्रकार जब मैं अ या आ को मिलाने की कोशिश किया किससे? री से, तब मुझे मिलता है क्या? इस स्थिति में मुझे मिले क्या? अर। क्या मिल गया मुझे? अर। ये लो भाई, अब मिल गया अर। और ध्यान रखना, अर में र में हलंत लगाना बहुत ज्यादा जरूरी है। र में क्या लगाएँगे हम? हलंत। कहां कहां से क्या क्या मिला है? अ और आ में ई या ई मिला है, क्या मिला? अ या आ में उ या उ मिला है, क्या मिला? और अ या आ में री मिला है तो क्या मिला? अर। कैसे हो रहा है मेल? मैं यहाँ पर एक बार लिखता हूँ, देखो, अ या आ में अगर मैं ई या ई मिलाता हूँ तो मिलेगा क्या? ए। इसी अ या आ में यदि मैं मिला देता हूँ उ या उ तो मिलेगा मुझे क्या? ओ। और यदि मैं इसी अ या आ में मिला देता हूँ क्या? री, तो मिल जाएगा मुझे क्या? अर। अर को लिखते हुए हमेशा हम हलंत लगाएँगे। इस बात का महत्व तो हमें अभी समझ में आ जाएगा जब हम दो चार उदाहरण देखेंगे तो। तो ध्यान रखेंगे हमेशा, ए ओ अर को गुण कहते हैं। जैसे आ ई उ क्या है ये? दीर्घ। वैसे ही ए ओ अर क्या हो गए? गुण हो गए। समझ में आई बात? ए ओ अर को क्या बोल दिए हम लोग? गुण कह दिए। अब कुछ उदाहरण देखे जरा जल्दी से, लिख लो इसको जल्दी से पहले कि ऐसा होता है क्या? गुण।
गुण संधि में किसको किसको मिला रहे हैं हम लोग? आ या आ को मिक्स कर रहे हैं। देखो एक कॉम्बिनेशन, दूसरा कॉम्बिनेशन, तीसरा कॉम्बिनेशन, बस सिंपल। ठीक है, कब किसके साथ किसको मिलाना है ये बात ध्यान रखना है, बस अपने आप सारी चीजें बनने लग जाएंगी। गुण में ए ओ आर मिला दें। चलो लिखो नर धन इंद्र, नरेंद्र बनता है ना, ए बना ना, हाँ, नर धन इंद्र। चलो लिखना चालू करो, नर धन इंद्र, नरेंद्र। उमाधन ईश, उमाधन ईश। और जब उदाहरण लिखवा रहा हूं तो क्या छापना चालू कर रहा है फिर तू? जितना बोर्ड में लिखा खाली उतना ही लिखते रहेगा, कहां से हिंदी सीखेगा? देख उससे पहले वाले भी संधि किया नहीं, कहां किया? दिखा कॉपी, कॉपी दिखाओ जरा। अरे ये तो वो चीज है जो सामने है, इसको तो फोटो खींच करके घर ले जाओगे तुम। अभी जब मैं उदाहरण लिखवा रहा हूं, उदाहरण को लिखो ना, ये, ये ऐसा हरकत करके क्या मिल जाएगा? हिंदी कक्षा में इत-, ऐसा हरकत नहीं करो। विद्याधन आलय लिखे हो, यहां पर विद्यालय तुमने लिखा ही नहीं, राइट लगा दियो। राइट मतलब क्या है? चेक कर रहे थे सर सही पढ़ा रहे हैं। अभी पूरा संधि करोगे और दिखाओगे मुझे। चलो लिखो, पहला क्या बोला था मैं? नरधन, दूसरा उमाधन ईश, तीसरा लिखो एक धन ईश्वर, एक धन ईश्वर, गज धन इंद्र, गज धन इंद्र, गण धन ईश, गण धन ईश, हाँ, चंद्रधन उदय, जन्मधन उत्सव, देवधन इंद्र, देवधन ऋषि, देवधन ऋषि, धर्मधन उपदेश, धर्म धन उपदेश, धर्म धन उपदेश, नागधन इंद्र, राकाधन ईश, राका धन ईश, राजा धन ऋषि, नवधन उदय, सर्वधन उच्च, सर, सर्वधन उच्च। चलो बना लो इतना। हर्षधन उल्लास, एक और लिखो, हर्षधन उल्लास, हर्षधन उल्लास। चलो शुरू करो बनाना। हाँ तुम्हारी को अभी पहले चेक करूँगा मैं इस बार। इधर कहाँ झाँक रहा है? हाँ कहीं कोई समस्या?
गणधन ईश गणेश।
गणेश,
सर राजा धन ऋषि राजर्षि राजर्षि राजर्षि।
वहीं पर तो काम आएगा अर, मुझे पता है वहीं जाकर के अटकोगे।
सर बन गया है लेकिन
बन गया है लेकिन सही है कि नहीं है क्या पता। चलो पता करें, चलो पता करते जाते हैं क्या सही क्या गलत। कितने लोग का बाकी है अभी भी? अरे बहुत बाकी है। चलो बना लो बना लो, एक बार तो खुद से ट्राई करो, बनाओ, तब फिर बताने का मतलब है। पहला वाला तो समझ में आ गया ना सभी को, कोई दिक्कत तो नहीं है। अब दूसरे वाले में देखते हैं, तो दूसरे वाले में पहला उदाहरण क्या है हमारा, बोलो क्या है? नरधन, नरधन इंद्र। अब यहाँ पर क्या होगा, ध्यान से देखेंगे। जब नर हम लिखते हैं तो नर में ये र को नहीं ध्यान देना है, बल्कि यहाँ पर ये नर धन अ लिखा हुआ है ना, और इधर का इंद्र है, तो यहाँ पर किसका किसका संधि होना है? अ और अ और। अब मुझे बार बार वर्ण विच्छेद करके लिखने की तो आवश्यकता नहीं पड़ेगी ना। हम यहाँ समझ सकते हैं नर का अंतिम वर्ण क्या है? अ, और यहाँ का ई, तो दोनों मिलाकर क्या बना गया, बन गया ए। ये एक इसमें लग जाएगा र में, और इसलिए मैं लिखूँगा क्या, ये लिख दिया मैंने नरेंद्र। क्या लिख दिया मैंने? सभी को क्लियर है बात? चलो अगला बोलो। उमाधन, उमाधन ईश, और ईश बड़ा वाला होगा। इस स्थिति में आधन ई, आधन ई क्या बनेगा? बन जाएगा उमेश। क्या बन गया? अगला बोलो।
एक धन ईश्वर में बड़ा कि छोटा ईश्वर? बड़ा ना। और क्या बन जाएगा? अधन ई, एकेश्वर। क्या बन गया? एकेश्वर। सभी से लिख गया था ये, लिख लिए थे ना खुद से। चलो अगला बोलो। गजधन, गजधन इंद्र। इंद्र हमेशा छोटा ही होगा, लेकिन लिखेंगे क्या अंततः? ये लो भाई लिख दिए गजेंद्र। अगला बोलो। गणधन गणेश, कोई दिक्कत? अगला चंद्रधन, अब फिर से नया आ गया तो मैं लिख करके देखता हूं। ये लिख दिया हमने चंद्र, और ये लिख दिया क्या? अब यहां पर देखो चंद्र लिखा हुआ है, द्र। चंद्र को यदि मैं तोड़ूं कैसा दिखेगा ये? अंत में क्या आएगा? अंत में तो अ ही आएगा ना। इस र का तो कोई प्रभाव नहीं दिख रहा है आपके मन में, ऐसा तो नहीं लग रहा है कि सर द्र आ गया कैसे करें? अंत में क्या आ रहा है? अ। तो अ का किसके साथ मेल होगा? अ और उ, तो बना देते हैं फिर क्या? चंद्रोदय। क्या बना दिए? चंद्रोदय। किसी कोई समस्या, कोई दिक्कत? चलो अगला क्या है? जन्मधन जन्मोत्सव। फिर अगला हाँ, देवधन इंद्र, देवेंद्र। कोई दिक्कत? लिखे थे ना सभी? तुम नहीं लिखे हो जैसा क्यों शकल बना हुआ है? लिख लियो? अच्छा ठीक। हाँ फिर अगला देवधन, हाँ अब खेलते हैं थोड़ा सा देवधन ऋषि। चलो खेलेंगे देवधन ऋषि। ये कैसे होता है ध्यान से देखना। देव को तोड़ेंगे क्या आएगा? द ए व अ आया, और ये हो गया क्या यहां पे? री श ई, है ना। जिनमें से हम देखते हैं कि पहला वर्ण, पहला शब्द तो ये है, हाँ दूसरा शब्द ये है, मेल होगा अ और री का। ये पहले वर्ण का अंतिम, पहले शब्द का अंतिम वर्ण है और ये दूसरे शब्द का प्रथम वर्ण है। अ और री हमने देखा, अ और री मिलकर क्या बनाते हैं? अर। तो इसलिए मैं यहां पर लिख देता हूं क्या? अर। क्या लिख देता हूं मैं यहां पर? अर। ऐसा लिख दिया मैं अर। क्या लिख दिया मैंने? अर। अब देखो ध्यान से, अगर मैं अर लिखता हूं तो बाकी बचे हुए क्या है यहां पर? देव हलंत के साथ व, क्योंकि अ तो इधर आ गया ना, हलंत के साथ व, और यहां पर क्या है? क्या है यहां पर? शी। देव अर शी, देव अर शी। अब ये फिर से अ क्या करेगा? व को सहारा, तो ये हो जाएगा क्या? देव। और आधा र हमने वर्णमाला में पढ़ा था कि र जब भी आधा होगा वो कूद करके और इसलिए र कहां चला जाएगा? तब बन गया क्या ये? देवर्षि। क्या बन गया? अब सोचो यदि गलती से आप अधन आ, सॉरी अ आ धन री को यदि आप ऐसा लिखते तो क्या ऐसा कर पाना संभव होता? गड़बड़ हो जाती ना बात। इसीलिए र को हमेशा हलंत में लिखना है ताकि हम उसको दौड़ा कुदा करके क्या है श के ऊपर बैठाएं और कहेंगे क्या? देवर्षि, महाधन ऋषि, महर्षि, ऐसा बोलते जाएंगे हम लोग। देवधन ऋषि, राजाधन ऋषि, राजर्षि, जो भी शब्द बनेंगे ऐसे, क्या बोला मैंने? महर्षि, महाधन ऋषि या राजाधन ऋषि, राजर्षि। देखो था पहले वो महा, लेकिन फिर भी बनेगा महर्षि, महर्षि नहीं बनेगा। समझ रहे बात को? क्यों? क्योंकि अ में री जुड़े तब भी अर, और आ में री जुड़े तब भी अर। आ में री जुड़ेगा तो अर होगा कि आर? आर होगा, ऐसा तो मैं नहीं बताया था ना। तो महाधन ऋषि भी क्या हो जाएगा? महर्षि, ना कि महर्षि। वैसे ही राजाधन ऋषि, राजर्षि। पहले राजा था, अब हो गया क्या? राजर्षि। क्या हो जाएगा वो? ये अर, अर को बोलने का तरीका समझ में आ गया। वैसे भी र के ऊपर हमने बहुत सारे ऑपरेशन किए हैं पहले, है ना, वर्णमाला में खूब सारा ऑपरेशन किए थे इसके ऊपर, तो इसलिए र के बारे में हमको पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर है, है कि नहीं? पक्की बात। तो ये बन गया क्या? राजर्षि। एक यही था जहां पर कुछ लोगों से गलती हो सकती थी, हुई है क्या? यस नो दोनों है साथ में। चलो अधिक, अधिकतर लोगों से नहीं हुई है, लेकिन ऐसा सुनने मिल रहा है। चलो अगला क्या है फिर? धर्मोपदेश, धर्मधन उपदेश, धर्मोपदेश। कोई दिक्कत? धर्म के र को देखकर कोई डर थोड़ी लग रहा है, वो तो बल्कि आसान है ना। धर्म, धर्म र पहले आ गया है, म के बाद में अ है, तो कोई दिक्कत नहीं है। देखो ये दिक्कत क्यों नहीं लगेगी आपको, जब आपका वर्णमाला क्लियर हो, फंडा क्लियर रहेगा, तब कोई दिक्कत नहीं होगी। वर्णमाला में यदि समस्या है तो आगे समस्या बनी रहेगी। अगला क्या है? नागधन नागेंद्र, फिर क्या है? राकाधन ईश राकेश, क्या? राजर्षि, फिर नवधन उदय नवोदय। अरे वाह, ठीक। अगला फिर क्या है? सर्वोच्च, सर्वधन उच्च, सर्वोच्च भी लिख लिए होगे। फिर हर्षधन उल्लास, हर्षोल्लास, क्या हो जाएगा? हर्षोल्लास, हर्षधन उल्लास, हर्षोल्लास। ठीक है, बात बन गया इतना पूरा। चलो तो ये हो गया क्या हमारे पास में गुण। अब करते हैं वृद्धि। क्या करेंगे अब? छाप तो लिए थे ना? अरे छापो मत, लिखो। देख के बस यूं ही लिख दोगे उसे कहेंगे छापना, और थोड़ा बुद्धि लगाओगे तो कहेंगे क्या? लिखना। चलो टॉपिक डालो, वृद्धि। किसमें होगा वृद्धि?
फिर से, फिर से एक कॉम्बिनेशन नया वाला, फिर से कॉम्बिनेशन बनाते हैं, ठीक है। अब इस बार हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा सा अलग, इस बार फिर से अ और आ को पकड़ेंगे, अ और आ को पकड़ करके जोड़ने की कोशिश करेंगे ए ऐ ओ औ के साथ। अभी रिश्ता यहाँ तक तय हुआ था, अभी नए रिश्ते बनाने हैं, देखो नए रिश्ते बनाते हैं। अब हम लोग नए रिश्ते बनाएँगे किसके साथ? ए ऐ ओ औ के साथ, ठीक है बात। तो यदि मैं इस अ आ का रिश्ता लेकर के चलूं ए ऐ के साथ, तो इनके संधि से जो उत्पन्न होगा, यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ क्या, यहाँ पर मैं लिखूँगा अ या आ में यदि मैं जोड़ दूँ ए या ए को, उत्तर हमेशा क्या आएगा? हमेशा क्या आएगा? ऐ। क्या आएगा? ऐ। और ठीक उसी प्रकार यही रिश्ता मैं आगे बढ़ा सकता हूँ किसके साथ? ओ औ के साथ। यदि मैं इसको कह दूँ कि इन दोनों के साथ कॉम्बिनेशन होना है, क्या अ या आ का यदि मैं योग करता हूँ किसके साथ? ओ या औ से, तो क्या बनेगा भाई? हमेशा औ बनेगा। क्या बनेगा? औ। पहली बार में कैसा संधि किए हम लोग? पहली बार में हमने संधि किया कि अ आ का, ई ई का, उ ऊ का, तब बना आ ई उ। पहली बार में ऐसा बना, क्या क्या बना था भाई? आ ई उ। दूसरी बार में क्या क्या बना? ए ओ अर। क्या बना? ए ओ अर बन रहा है। जब अ आ का ई ई से मेल हो, अ आ का उ ऊ से मेल हो, या अ आ का री से मेल हो। लेकिन अब हम लोग सीधे बड़े की ओर जा रहे हैं, इसलिए तो कहते हैं इसको वृद्धि। क्या बोले इसको? अब और रिश्तेदारी में थोड़ी बढ़ोतरी हो रही है, तो स्वागत करते हैं इसका। कौन कौन है? ए औ, ए औ, ए और औ किसमें आ गए? वृद्धि में आ गए। किसमें आ गए? चलो फिर लिखो एक धन एक, एका एक,
एक
एक एक लिखो, एक धन एक, लिख दिया एक एक, गलत हो गया क्या? तथा धन एव, वसुधा धन एव, हित धन एसी, हित धन एसी नहीं, हित धन ऐसी, हित धन ऐसी, गंगा धन ऐश्वर्य, गंगा धन ऐश्वर्य, परम धन औषधि, परम धन औदार्य, परम धन औदार्य। हम्म, क्या कठिन हो गया क्या इस बार? बहुत आसान है, चलो बनाने की कोशिश करते हैं। सोचो सोचो, कहीं फंसो तो बताओ। चलो पहला क्या लिखे बोलो तो। पहला लिखा हमने एक धन, ये लो भाई एक धन एक। क्या कहा हमने? क का अंतिम कौन होगा? अ, और यहां है क्या? ए, अ और ए, तो हम लिख देंगे क्या? एकाएक। क्या लिख देंगे? फिर अगला बोलो, तथा धन, तथा धन, क्या लिख देंगे हम? तथैव। सुने तथैव? सुने तो होगा ना तथैव शब्द कभी तो, तथैव च। ठीक है, फिर अगला वसुधा धन एव, क्या हो जाएगा? ये सुने हो कि नहीं सुने हो? कहां सुन लिए? क्या सुने हो? अयम निजः पेरवेति गणना लघु चेतसाम उदार चरिता नाम तू वसुधैव कुटुंबकम। ठीक है, तो आ गया क्या? वसुधैव। फिर क्या है? हितधन, हितधन, ये लो हितधन ऐसी, ऐसे लिखेंगे ऐसी, गड़बड़ हो गया क्या? चलो फिर सुधार लेते हैं, हितधन ऐसी, और क्या लिखेंगे इसे? ये लिख दिया हमने हितैषी। क्या लिख दिया हमने? हितैषी। अब गंगाधन, अरे वही वही हो रहा है बार बार, गंगेश्वर्य। ठीक, अगला परम धन परमौषधि लिख लिए। अगला परमौदार्य लिख लिए। कोई दिक्कत तो नहीं कहीं पर? समझ में आ गई बातें? हाँ कि ना? कोई दिक्कत नहीं है। अ में हम लोग को जोड़ना था, पहले हमने अ में ई उ री को जोड़ा तो ए ओ अर आता है। दूसरी बार में हमने अ आ में जोड़ा ए ए ओ अ को तो ए और अ आता है। दो अलग अलग बस आपको याद कराने के लिए बना दिया गया है, बाकी एक कॉन्सेप्ट समझोगे तो बहुत सिंपली सबको आपस में जोड़ बस रहे हैं हम लोग। अब अ के साथ तो रिश्तेदारी हो गई पूरी, अब कैसे रिश्तेदारी चालू करेंगे भाई? रिश्तेदारी हमने बनाना चालू किया था तो हमने बना लिया, अ के साथ पूरे पूरे रिश्तेदार बन गए। अब किनका रिश्तेदारी करें? किसका रिश्तेदारी करेंगे अब? या का?
अब देखो अ आपस में भी मिल गया, अ जो है इन सबसे भी बारी बारी से मिल लिया, तो अब अ के साथ रिश्तेदारी करना करते हैं बंद। अब रिश्ता अ के तरफ से नहीं जाएगा, अब वो परेशान हो गया, अब रिश्ता अ की ओर आएगा। और लेके कौन आएगा? अ के बाद वालों को पहले पकड़ते हैं। किसको पकड़ेंगे? अ के बाद वाले पहला रिश्ते लेकर के जाते हैं इसके पास, ठीक है। अब रिश्तेदारी, चलो अब रिश्तेदारी चलेगी उल्टी। कैसी रिश्तेदारी हो रही है देखो, सबसे पहले जाएँगे ई और ई। अगर ई और ई, ई और ई, अ और आ के साथ मिलने की कोशिश करें तो क्या बनेगा हमारे पास? यदि ई और ई मिलने की कोशिश करते हैं अ से तो क्या बनेगा? क्या बनेगा? य। क्या बनेगा? लेकिन अब इस, इसकी एक वास्तविकता समझो। जब भी मैं ऐसा कहता हूँ ई या ई मिलता है अ से तो क्या बनेगा? इसकी वास्तविकता यह है कि यहाँ पर बना है य धन अ। क्या बना है? य धन अ। अब इसका मतलब क्या है सर? तो इसका मतलब यह है कि यदि मैं ई या ई में यदि मैं जोड़ देता हूँ आ तो यह बन जाएगा य धन आ। मतलब कि ये बनता है य तो ये बनता है या, ये बनता है य तो ये बनता है क्या? ठीक है बात। एक, यदि इसी को मैं ई या ई में, अब देखो यदि ई ई में ई को ही जोड़ू तो बन जाएगा ई, तो एक रिश्तेदारी इधर आई, अभी उधर जाके देखेंगे उ उ के साथ यदि मैं जोड़ूं, यदि मैं उ के साथ जोड़ता हूँ तो ये बन जाएगा य धन उ, मतलब कि यू। समझ रहे हो बात को? यदि मैं इसको जोड़ूँगा ई या ई के साथ में बड़ा उ को अगर जोड़ता हूँ तो बन जाएगा क्या? य धन उ, मतलब कि बन जाएगा यू। कुल मिलाकर के, कुल मिलाकर के एक चीज को समझो, यदि मैं ई के साथ किसी को भी जोड़ना चाहूँ तो वो बनेगा क्या? ई और अ का वाला कॉम्बिनेशन य और कोई भी भिन्न स्वर, छोटा और बड़ा दोनों। क्या बोल रहा हूँ मैं? य के साथ में अ है तो य, या आ है तो या, उ है तो यू, बड़ा उ है तो बड़ा उ, यू, या तो ये, य, यो और यौ। क्या क्या बन सकते हैं ये लोग? तो मैं यहाँ पर सीधे सीधे लिख देता हूँ कि ई के साथ में, ई या ई के साथ में कोई भी भिन्न स्वर यदि मैं जोड़ता हूँ, भिन्न स्वर, कोई भी भिन्न स्वर जोड़ता हूँ तो मुझे मिलेगा य धन भिन्न स्वर। क्या मिलेगा मुझे? य धन भिन्न स्वर। जो भिन्न स्वर मैं जोड़ दूँ, भिन्न स्वर मतलब यदि मैं ई ई को ही जोड़ूँगा तो फिर वो दीर्घ संधि हो जाएगी ना, तो ई ई के अलावा कुछ भी मैं जोड़ूँगा तो मुझे क्या मिलेगा? य और वो भिन्न स्वर। हम्म, नहीं जोड़ेंगे।
उसको नहीं जोड़ेंगे। ठीक है बात, समझ गए बात को? तो यदि मैं ई के साथ अ जोड़ा तो क्या मिला? क्या मिला? य। ई के साथ आ जोड़ा तो, उ जोड़ा तो, उ जोड़ा तो, और ए जोड़ा तो य, यो, यो, मिल गया ऐसा। ये एक कॉम्बिनेशन बनता है। समझ में आई बात? और यदि, यदि फिर से यहीं पर पकड़ लेते हैं हम लोग, यदि ये उ उ अगर रिश्ता लेकर के जाए तो तब क्या होगा? यदि उ और अ आ का मिलना हुआ तब क्या बनेगा? फिर से देखो यहां पर, चलो इसको हटा करके मैं सिंपल तरीके से लिखता हूं। ये तरीका लिख लिए ना आप लोग? नहीं, नहीं लिखे हो अभी, नहीं लिखे हो, समझ में तो आया है ना? चलो फोटो खींचो एकदम जोर से, एकदम जोर से खींचो, खींचे जोर से। अरे एक दो लोग खींचे, ग्रुप में डालो, व्हाट्सएप ग्रुप में। क्या कर रहे हो तुम लोग? ग्रुप में डालो एकदम। चलो यहां बताता हूं अभी तुमको, जो मैं बताने की कोशिश कर रहा था वो बात यह है कि यदि ये ई इस अ आ के साथ कुछ इस तरीके से क्या है कंबाइन होगा तो मिलेगा क्या हमें? हमें मिलेगा ई या ई के साथ कोई भी जुड़े, ई या ई के साथ कोई भी भिन्न स्वर मिले, कोई भी भिन्न स्वर यदि जुड़ता है तो इसका रिजल्ट क्या निकलेगा हमेशा? य प्लस भिन्न स्वर। हाँ कि ना? समझ में आई बात? वैसे ही उ उ को यदि मैं कहता हूं तो क्या होगा? उ या उ के साथ कोई भी भिन्न स्वर यदि जुड़े तो भिन्न स्वर के साथ क्या आ जाएगा भाई? क्या आ जाएगा ये? व और भिन्न स्वर, व और भिन्न स्वर। यदि मैं री को ऐसे ही जोड़ना चाहूं तो री के साथ क्या होगा? री के साथ कोई भी भिन्न स्वर जोड़ना चाहे तो क्या होगा उसका? री और भिन्न स्वर, तब बन जाएगा ये र और वह भिन्न स्वर। अब देखो इतने तेज गति से इसको क्यों बताया मैं, समझो बात को। यहां पर मैं बात कर रहा हूं किसकी? य, व और र की। किनकी बात कर रहा हूं मैं? य, व, र। किसकी बात कर रहा हूं मैं? य, व, र। य, व और र की मैं बात कर रहा हूं, बहुत ध्यान से समझना। जब कभी भी हम लोग पढ़े थे वर्णमाला तो वहां पर हमने पढ़ा था इनको किसके अंतर्गत? अंतस्थ व्यंजन। क्या बोले थे इसको? और हमने कहा था ई में अ मिलाने से बना क्या?
और इसी ऊ में अ मिलास बना क्या? और री में अ मिलास बना क्या? एक और था ना अंतस्थ व्यंजन, लेकिन वो किसमें मिलता था? ली। और ली को तो हम अपने स्वर में जोड़ते हैं नहीं, वैसे तो री भी हमारे हिंदी भाषा की नहीं है, संस्कृत भाषा की है, लेकिन हिंदी वर्णमाला में शामिल है, तो इसलिए हम लोग यहां पर य व र को यड़ कहते हैं। क्या बोला मैंने? य व और र को यड़ कहते हैं। य व और र को यड़ कहते हैं। य व और र, ठीक है। और ध्यान रखना हमेशा य व और र ही नहीं बनेंगे, क्या बनेगा? य से या, ये, यू, यो, यौ, व से व, वा। हाँ, वो कैसे बना दे रहे हो जी? भिन्न स्वर मिलाना है तो क्या होगा इसमें? व, वा, वी, वी, व्री, वे, व, वो, व। अब र में क्या देखेंगे हम लोग? र, रा, री, री, रू, रू, रे, रे, रो, रौ, ऐसा देखेंगे। भिन्न स्वर होना चाहिए, उसके अलावा कोई भी जोड़ लो, ठीक है बात। तो अ जो है तीन प्रकार से कॉम्बिनेशन बन रहा था अ का, या तो आपस में मिले या फिर किसी और से मिले तो ए ओ अर बना रहा था, या अ जो है ए ए के साथ मिल रहा था तो ए ए बना रहा था। तो अ आ के चक्कर में ही तीन संधि हमने पढ़ा। लेकिन जैसे ही फिर हम लोग ई उ और री की ओर आते हैं तो इनका नियम समान है, जिसको बोल देते हैं क्या? यड़। ये किसी के साथ भी मिले बनाएंगे य और भिन्न स्वर, व और भिन्न स्वर, र और भिन्न स्वर। तो लिखो उदाहरण तेज गति से एकदम। यड़ के उदाहरण लिखिए जरा जल्दी से। आदि धन अंत, अतिधन अधिक, अतिधन उत्तम, अतिधन उत्तम, अभिधन उदय, अभिधन उदय, गौरीधन आदेश, देवीधन आगम, निधन ऊन, निधन ऊन बड़ाऊ, पितृधन आदेश, पितृधन आदेश, मधुधन आचार्य, मधुधन आचार्य, विधन अर्थ, विधन अर्थ, विधन आपक, विधन आपक, विधन आकुल, विधन आकुल, विधन आयाम, प्रतिधन एक, प्रतिधन उपकार, प्रतिधन उपकार। हाँ ठीक है, पर्याप्त है। चलो लिखो जल्दी से। अब एक जबरदस्त चीज निकल कर सामने आएगी आपके सामने, बहुत ढंग से बनाओ, बेहतरीन चीज पता चलने वाला है अभी आपको। ओए होए, इधर कितने बार झांकोगे, यहाँ झांकने से कुछ नहीं मिलेगा, बुद्धि लगाओ। कितने लोग को लग रहा है कि इस बार समस्या हो रही है सर? एक दो तीन चार, अरे बाप रे, एक साथ पचासों हाथ खड़े कर दोगे तो कैसे बनेगा? हाँ होगी इसमें समस्या, बिल्कुल होगी। क्या इन बातों को हमने नोट कर लिया है? अब इनके सफाई का समय आ चुका है। इसको नोट करो, ग्रुप में डालो, फोटो खींचो, ग्रुप में डालो फट से, एकदम तेज गति से। और नहीं तो जा करके घर में दोबारा इसी वीडियो को देखना, ठीक है। कई लोगों के लिए हो सकता है ऐसा लग रहा हो कि सर संधि थोड़ा सा तेज गति से चल गया, ऐसा लगे तो आराम से स्लो मोशन में घर में जाकर दोबारा देखो, ठीक है। कैसे? स्लो मोशन में। चलो, यहाँ जो लिखा हुआ नियम है अब उसको अपने बुद्धि में डालते हैं उदाहरणों के साथ। क्या डालेंगे? चलो जल्दी से बोलते जाओ। पहला शब्द क्या था बोलो? क्या था? आदिधन अंत, आदिधन अंत। यहां पर अंतिम वर्ण क्या है? ई। किसका मिलना होगा? किसका मिलना होगा? अ से। तो क्या हो जाएगा ये? क्या हो जाएगा ये? ई और अ मिलके या। लेकिन अब एक बात ध्यान से देखो, पूरा तोड़ करके देखते हैं। ये तो हो गया आ और हो गया द, आधा द, फिर ई, फिर अ, फिर यहां पर क्या है? आधा न, त धन अ, ऐसा था ना ये, हाँ कि ना? और इन दोनों के मिलने से ये बन गया क्या? य। य बन गया पूरा, क्योंकि हम कहते हैं क्या, ई और अ के मिलने से य धन कोई भी जो भिन्न स्वर है वो, तो ये आ गया अ, ऐसा ही होगा, हाँ कि ना? किसी को ऐसी दिक्कत कि सर ये समझ नहीं आया टाइप। अब देखो यदि ये ऐसा है, मतलब ये पूरा यह है, तो इसने तो इस द के मात्रा को खा लिया ना, तो द तो आधा रह गया बेचारा। तो इसलिए हमारे पास जो नया शब्द आएगा उसमें आ होगा, आधा द होगा, य होगा, और य के बाद में आधा न होगा, फिर होगा त। लेकिन अगर मैं आद्यंत ऐसा लिखता हूं तो उतना सुंदर नहीं दिखता, इसलिए मैं कैसा लिख देता हूं, आद्यंत, ये आधा द बनाने की कोशिश और यह बना करके यहीं पर मात्रा लिख दिए क्या, आद्यंत। ऐसा कुछ बना होता है किताबों में, ये कुछ ऐसा लिखा हुआ मिलेगा आपको, ये ऐसा फिर ऐसा आद्यंत, देखते हो ऐसा, हाँ कि ना? ये घ नहीं है, ये क्या है, आद्यंत है। ना को मात्रा बना दिए, द को य में जोड़ दिए, जोड़ दिए, ऐसा बन गया पूरा। चलो अगला बोलो जल्दी से, आदि अंत के बाद अतिधन, अतिधन। अब बताओ क्या होगा यहां पर, अ त ई अ, और इधर धिक में लिख देता हूं पूरा, क्या हो जाएगा ये, य, कौन अधूरा रह गया, क्या बन गया? तो क्या समझ में आया हमको कि हमेशा यहां पर हम देखेंगे कि यण संधि में एक शब्द जो है, कोई एक शब्द नहीं, एक अक्षर जो है वो क्या रह जाता है, आधा। क्यों आधा रह जा रहा है? क्योंकि उसके मात्रा के कारण ही तो क्या हो रही भाई, संधि। और वो मात्रा ने बना लिया क्या, या व या जो भी, कोई दूसरा बोलो, हाँ ये भी बन गया। फिर अगला गौरीधन आदेश, ये वाला बनाओ, गौरीधन आदेश बनाओ जल्दी से। हाँ जो नहीं बन रहा है उसको बोलो जल्दी, इसीलिए क्या है, क्यों नहीं बना ये गौरीधन आदेश। देखो यहां ध्यान से, गौरीधन आदेश, गौ धन र धन ई धन आ धन देश, ऐसा लिख सकता हूं मैं इसे, हाँ कि ना? अब अगर मैं इसे ऐसा लिख दिया तो ई और आ मिल के क्या बनाएंगे, क्या बनाएंगे? और अच्छा मैंने गलत लिखा, यहां र को मुझे लिखना चाहिए था क्या, ऐसा हो गया ऐसा। इसका मतलब कि मैं इसे लिख रहा हूं क्या, गौर यादेश, हाँ कि ना? और र अगर आधा हो तो आदत क्या है इसका, सिर पे जाके बैठेगा। इसका मतलब मैं लिखूंगा क्या, गौरिया देश। क्या लिखूँगा मैं? गौरिया देश। अब लिख लिया गौरिया देश, हाँ कि ना? बन पा रहा है अब? एक है हमारे पास में, देखो पितृधन आदेश, जोड़ो पितृधन आदेश को, क्या बोलेंगे? आप कभी भी देखोगे कि यण संधि में मैंने कहा कि आधा अक्षर जरूर मिलेगा। अब गौरिया देश में डायरेक्ट नहीं दिख रहा है, लेकिन र का आधा रूप है ना, वैसे ही पित्रादेश में आधा अक्षर है कि नहीं है? है कि नहीं है? डायरेक्ट देखने में तो नहीं दिखेगा, लेकिन त्रा वास्तव में किससे बना है? आधा ता और हाँ कि ना? तो चलो बना कर देखते हैं, पितृधन आदेश, पितृधन आदेश, इसको भी तोड़ें, क्या मिलेगा तोड़ने पर? पी, त, री, आ और देश। केवल जो काम का केवल उतना ही तोड़ रहा हूं फिलहाल के लिए मैं। री और आ मिलकर के क्या बनाएँगे? क्या बनाएँगे? रा बनाएँगे। मैं कुछ समय के लिए र और आ लिख देता हूं अपनी आसानी के लिए। और यहां पर आ गया पी, यहां आ गया क्या? त, और यह आ गया देश। मुझे पता है त और र मिलके क्या बनते हैं? त्र बनते हैं, और उसमें जुड़ जाएगा ये आ, तो बन जाएगा ये क्या? पित्रा देश बना। अब
सर इसको वैसे ही नहीं लिख सकते ता में जो नीचे वाला वाला
हाँ चाहो तो ऐसा लिखो ना, कैसे लिखने बोल रहे हो आप? पी फिर ऐसा,
नहीं सर
तो
ये पितर में जैसा लगा है ना वो गोल वाला राउंड वाला।
ये वाला, तो ये तो री की मात्रा है। री की मात्रा अपने किस रूप में आ चुकी है अब? र के रूप में। हमने क्या देखा? री के साथ अ आ का मिलन होगा तो क्या बन जाता है वो? र। तो आप उसको जबरदस्ती ऐसा फिर क्यों लिखेंगी? ये र का नहीं, री की मात्रा है भाई, ठीक है। तो तब जाकर हमने बनाया क्या? पित्रादेश बना लिया ऐसा, हाँ कि ना? चलो, तो हमको ये देखने मिल गया कि यहां पर ये जो भी है यण संधि, यण संधि में हमेशा क्या दिखेगा हमको? एक आधा अक्षर जरूर मिलेगा, एक आधा वर्ण जरूर मिलेगा। क्या मिलेगा? आधा वर्ण, और उसी से पहचान कर लेंगे।
मधुधन आचार्य का मध्वाचार्य होगा।
हम्म, मध्वाचार्य, मधुधन आचार्य, मध्वाचार्य, मधुधन
और निधन ऊन का न्यून।
आचार्य, म आधा ध उ धन आ चार्य, उ धन आ क्या बना? क्या बना? वा। तो बन गया ना मध्वाचार्य। क्या दिक्कत है इसको समझने में? जैसे आपके पास एक शब्द है क्या? नी धन ऊन। अब इसके पास क्या क्या है? नी धन ऊन में देखो, न ई, उ और न। तो ये न बेचारा आधा है, ई और उ बन गए क्या? यू, और क्या आ गया? न। तो लिख दो न्यून। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत? विधन आकुल व्याकुल, विधन आयाम व्यायाम। अब आ रहे हैं कुछ शब्द समझ में? चलो तो यहां पर इंड करते हैं हम लोग किसको? किसको? यड़ को। और हमारे पास अभी बाकी एक और है, कौन सा? और इसको देखेंगे हम कल। आज के लिए इतना ही, ठीक है? चलिए।